Hi, welcome back to my channel and आप सबके साथ में आज मैं ये Indian traditional makeup look share करने वाली हूँ जिसको आप बहुत ही इजीली अचीव कर सकते हैं। It's very very simple and अगर आप बिगनर हैं तो भी आप इसको अचीव कर सकते हैं, या फिर आपने पहले कभी मेकअप नहीं किया है then too you can achieve this look. So अगर आपको अच्छा लगता है तो लास्ट तक देखने के बाद वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। ठीक है, तो मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ जो makeup look, उसके सारे प्रोडक्ट्स मैंने Amazon से लिए हैं, तो आप भी उन प्रोडक्ट्स को Amazon से ले सकते हैं। Amazon पे 15th of January से great republic day sale live होने वाली है और उसका अर्ली एक्सेस आपको प्राइम के थ्रू मिल जाएगा 14 से। Don't miss the chance और ये लुक आप शॉप कर सकते हैं Amazon से। तो without any further ado let's jump into the video.
तो फेस मेरा प्रेप्ड है, बहुत अच्छे से मैंने मॉइस्चराइज़र और सीरम पहले ही यूज़ कर लिया था। आप अपनी पसंद का कोई सा भी कर सकते हैं, बस उसके 10 मिनट बाद आपने अपना प्राइमर और मेकअप स्टार्ट करना है। तो मैं sugar का मेकअप प्राइमर लगा रही हूँ। ये सिलिकॉन बेस है और ये पोर्स को मिनिमाइज़ कर देता है, पोर्स को ब्लर करता है। फाइन लाइंस, रिंकल्स का जिनको बहुत प्रॉब्लम है उनको ये बहुत सूट करेगा। एंड ठंड के मौसम में भी मतलब ये बहुत अच्छा है। अगर आपको ऑयली स्किन है तो it's a must have for you. Matte finish देता है। तो मैंने इसको अच्छे से अप्लाई कर लिया है अपने फेस पे कंसर्न एरिया में। मैं इसको बिल्कुल ऐसे अच्छे से इवनली स्प्रेड कर रही हूँ, बट थोड़ा सा ना मैंने इसको हल्का सा से प्रेस करके स्प्रेड करती हूँ ताकि अच्छे से पोर फिल हो जाए मेरे। और उसके बाद अब बेस के लिए मैं कोई फाउंडेशन यूज़ नहीं कर रही हूँ because I want to do a very simple kind of makeup. तो मैं लैक्मे का CC cream ले रही हूँ। इसमें बहुत सारे शेड्स अवेलेबल हैं, तो उसमें से आप अपनी पसंद का शेड अपने स्किन का ले सकते हैं। एंड मैं थोड़ा सा इल्यूमिनेटिंग इफ़ेक्ट चाहती थी, तो मैंने क्या किया है, स्विस ब्यूटी का जो लिक्विड Highlighter है इन my shade pink, मैं वो इसमें फ्यू ड्रॉप्स मिक्स कर लूँगी। तो उससे क्या होगा ना कि मुझे जो इफ़ेक्ट चाहिए है, थोड़ा सा ग्लोई, इल्यूमिनेटिंग, थोड़ा सा ड्यूई, वो मुझे अचीव हो जाएगा। अदरवाइज़ ये मुझे मैट लुक देता, तो मुझे मैट बिल्कुल नहीं चाहिए था। तो I wanted it to be look very dewy kind of. तो मैंने थोड़ा सा Highlighter अपने CC cream में मिक्स कर लिया है और अब मैं इसको बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद में अपने फेस पे और नेक पे अप्लाई कर लूँगी। जितना ज़रूरी हो उतना ही अमाउंट आप हमेशा यूज़ करें, ज़्यादा ना लगाएं, क्योंकि ज़्यादा लगा लेते हैं तो फिर उसकी ब्लेंडिंग में दिक्कत होती है, वो अलग ही दिखता है।
तो वैसा नहीं करना है, ठीक है। तो और ब्लेंडिंग मैं अपने सीसी क्रीम का हैंड से ही करूँगी आज, कोई ब्रश मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ। बहुत लोगों के पास ब्यूटी ब्लेंडर और नहीं होता है अवेलेबल ब्रश, तो ज़रूरी नहीं है कि वो होगा तो भी हमारा मेकअप होगा। नो, आप हाथों से भी, फिंगर्स के हेल्प से भी बहुत अच्छा ब्लेंड कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको इसको टाइम देना है। ऐसा नहीं है कि जल्दीबाजी में आप करने लग जाएं तो होगा ही नहीं, मामला बिगड़ जाएगा, वो नहीं होना चाहिए। Give some time to your blending. Blending is the key of good makeup. जितना अच्छा आपका मेकअप ब्लेंड होगा उतना अच्छा आपका मेकअप उभर कर आएगा, सीमलेस लगता है। तो जल्दीबाजी का काम ही नहीं है इस चीज़ में, तो आपको टाइम देना पड़ेगा, एटलीस्ट फ्यू सेकेंड्स, जैसे मैंने इसको दिया है। और कोई भी फाउंडेशन अप्लाई करने के बाद या सीसी क्रीम, बीबी क्रीम जो भी आप अप्लाई करते हैं, उसके बाद में क्या होता है कि फेस एकदम फ्लैट दिखने लगता है, क्योंकि नेचुरल शेडोज़ फेड अवे हो जाते हैं जो हमारे होते हैं, ठीक है। तो उसको क्रिएट करने के लिए, थोड़ा फेस को चिजल्ड दिखाने के लिए या तो आप कॉन्टोरिंग का हेल्प ले सकते हैं या तो आप ले सकते हैं ब्रॉन्जिंग का। तो today I am doing bronzing और इसके लिए मैं sugar का फेस पैलेट यूज़ कर रही हूँ। इसमें सब कुछ है, ब्रॉन्ज़र है, Highlighter है, आई शेडो है, सब कुछ है। तो इसका जो ब्रॉन्ज़र है, हुला ब्रॉन्ज़र बेनिफिट का, उसका एग्जैक्ट ड्यूप है ये। ये बहुत अच्छा मैं वेलवेटी फिनिश देता है। तो मैंने इसी को अप्लाई कर लेना है अपने फेस के, जैसे कि फोरहेड पे और चीक बोन्स पे, थोड़ा चिन पे। इससे फेस चिजल दिखता है, नेचुरल शेडोज़ क्रिएट हो जाते हैं। नोज़ पे मैंने कॉन्टोरिंग नहीं की है because मुझे ज़रूरत नहीं लग रही थी। I was thinking नहीं ना, नाक तो सही साट लग रही है भाई। तो मैं बता देती हूँ कि मैंने ना कोई कंसीलर भी यूज़ नहीं किया है। ये जो आप मैं देख रहे हैं ये मेरा ऐसा ही है, थोड़ा डार्क सर्कल, थोड़ा सा रेडिश काइंड ऑफ, ये ऐसे ही मेरे पफीनेस हल्की सी रहती है, तो ये मैंने कोई लगाया नहीं था। तो अब मैंने ब्रॉन्जिंग कर ली है अच्छे से, और उसके बाद ना मैं 9 to 5 का ये ब्लश है मेरा लैक्मे का जिंजर स्पाइस, ये शेड मुझे बहुत पसंद है। And somehow I broke this unfortunately, तो मैं इसको प्रॉपरली आपको शो नहीं कर पा रही हूँ प्रोडक्ट को, बट मैं इसको लिफ्टेड फेस लुक अपना चाहिए मुझे चिजल्ड, तो मैं इसको ऐसे ही अप्लाई करती हूँ। और मुझे मेकअप के टाइम पे ना अपना फेस का पोर्ट्रेट मतलब एक ही सीमलेस दिखना चाहिए, तो मैं थोड़ा सा नोज़ पे अप्लाई कर लेती हूँ एंड थोड़ा सा फोरहेड पे, थोड़ा चिन पे। तो इससे क्या होता है ना, I look like same, मतलब मेरा पूरा स्किन टोन एक जैसा लगता है, अलग अलग नहीं लगता है। So I just love it. ये मेरा टेक्निक है, मुझे बहुत पसंद है।
मैं ऐसा करती हूँ। So I am done with my blush and bronzer. अब मुझे नहीं चाहिए था कि मेरे अंडर आइज़ पे ना क्रीजिंग हो, तो मैं शुगर पॉप का ले रही हूँ कॉम्पैक्ट, और ये मेरे स्किन से 2 शेड डार्कर लिया है मैंने, क्योंकि अगर मैं सेम शेड भी लेती हूँ तो वाइट कास्ट मेरे चेहरे पे प्रॉब्लम आती है, तो ये मेरे स्किन से थोड़ा सा डार्क है, इससे कि ना वाइट कास्ट नहीं आएगा, तो मैं इसको अंडर आई पे लगा लिया मैंने। अब सेम फेस पैलेट शुगर का जो मेरा है उसमें से मैंने रेडिश मतलब पिंकिश ब्राउन शेड लेकर के अपने आईलिड्स पे लगा लिया है बहुत अच्छे से। बहुत हल्के हाथ से ब्लेंड करना है, ब्रश को आपने दूर से पकड़ना है, एक्सेस प्रोडक्ट हमेशा डस्ट ऑफ करना है। लोअर लैश लाइन पे भी मैंने उसी को लगा लिया है। थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड हो गया ये, बट it is okay, आप समझ जाएंगे। और उसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है, ठीक है, ताकि बहुत खूबसूरत इफ़ेक्ट आए। अब मैं काजल अप्लाई करने वाली हूँ। I personally think कि indian makeup look में kajal is important. I am not a kajal person then too, क्योंकि जो लोग मेकअप नहीं भी करते हैं they also apply kajal and lipstick, तो ये चीज़ें होनी चाहिए। तो मैं अपर वाटर लाइन पे एंड लोअर वाटर लाइन पे टाइट लाइन कर लूँगी। ये प्लम का काजल है and I am just loving it how pigmented it is, और ये स्मज फ्री भी है, मुझे बहुत अच्छा लगा। हम काफ़ी देर तक मतलब मैंने इसको ना किसी आई शेडो से ब्लेंड नहीं किया था, उसके बाद भी ये स्मज नहीं हुआ। और अब मैं लैक्मे का लगा रही हूँ आईलाइनर। बहुत थिन आईलाइनर मुझे पसंद है फॉर my classy look. मुझे बिल्कुल भी ड्रामेटिक बड़ा बड़ा सा आईलाइनर पसंद नहीं है। If you like you can apply it, but I want to keep it simple, I want to keep it minimal. तो मैं बहुत थिन आईलाइनर अप्लाई करती हूँ। तो ऐसे ही आप कर सकते हैं। अगर आपको थिक आईलाइनर पसंद है तो आप थिक कर सकते हैं, it's all up to you, सबकी अपनी पसंद होती है। And I am done with my eyes, लेकिन अभी मस्कारा बाकी रहता है। तो मस्कारा मैं लगा रही हूँ मेबलिन का sky high mascara and I am just loving this. ये इंडिया में काफ़ी टाइम तक अवेलेबल नहीं था, सो I was मैं अपने फ्रेंड्स से, फैमिली से इसको बाहर से मंगवा लेती थी <laughs> बट अभी ये आपको मिल जाएगा किसी भी साइट पे, अमेज़न, nykaa, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, तो आप इसको आराम से ले सकते हैं। This is just amazing, इतना अच्छा है ना ये, you gonna forget falsies forever. वैसे भी फॉल्सीज पहनना मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है, एंड अगर आपको मेरी तरह फॉल्सीज पहनना पसंद नहीं है, you can buy this mascara sky high from Maybelline. I am just loving it. Upper lower line और लैश लाइन नीचे वाली भी मैंने उस दोनों में लगाया था। अब शुगर का ये फेस पैलेट है मिनी वाला, शेड नंबर 2 सब्टल समिट, उसमें जो Highlighter है वो मैं अप्लाई करूँगी, क्योंकि ये ना मुझे बहुत नेचुरल फिनिश देता है, बहुत जेंटल सैटिनी, और ये मेरे स्किन टोन से मैच करता है। मुझे गोल्डन कलर का Highlighter नहीं चाहिए था। जो मेरा पहले वाला फेस पैलेट था sugar का, उसमें जो Highlighter है वो थोड़ा गोल्डन है, वो मुझे नहीं लेना था because मेरा स्किन टोन येलो नहीं है। तो अगर आपका स्किन टोन येलो नहीं है तो आप अवॉइड कर सकते हैं गोल्डन Highlighter. अब मैं ये लिपस्टिक लगा रही हूँ belora Paris की। इसका ना आउटर पैकेजिंग ये मजेंटा कलर का मुझे बहुत पसंद आया था, इसलिए मैंने इसको ऑर्डर कर दिया था। But look at the shade, Meher something कोई शेड है इसका, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक लगा दूंगी, आप वहाँ से ले सकते हैं। It's a perfect nude for mine. मुझे बहुत अच्छा लगा ये शेड और बहुत अच्छे से ग्लाइड होता है यार, जस्ट लविंग it. तो मैंने इसको अप्लाई कर लिया एंड I am done. अब मैंने लगा ली है बिंदी एंड अपने बाल ठीक कर लिए हैं और इयरिंग्स पहन लिए हैं एंड I am ready. ये बहुत सिंपल इजी लुक है। अगर आपको अच्छा लगा है ये makeup look तो ये सारे प्रोडक्ट आप शॉप कर सकते हैं Amazon पे आने वाली सेल से। और वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.